नमस्कार साथियों, 6 जून का करंट अफेयर हम लोग देखने वाले हैं। उससे पहले मैं आप लोग को अनाउंस करना चाहता हूं कि आज मैं जो हूं, जो UPSC का पेपर हुआ है उससे संबंधित कुछ एक वीडियो दूंगा कि क्या कट ऑफ होने वाली है, आंसर कीज क्या थी, क्या मार्केट में पूरा चल रहा उल जुलूल बातें, और आपके लिए मेंस 2022 के लिए पूरी टास्क टाइम प्लान बनाकर पूरी स्ट्रेटजी बनाऊंगा 100 दिन का, बताऊंगा आप लोगों को 100 दिन में क्या करना चाहिए। साथ ही साथ 2023 के जो हमारे पेड ग्रुप चालू होने वाले हैं UPSC और यूपीपीसीएस के, उसके बारे में भी अनाउंसमेंट करूंगा, ठीक। साथ ही साथ मेंस के टाइम पर 2022 का जो भी UPSC का मेंस होगा तो उसमें क्या-क्या चीज़ें जो है हम लोग आपको कैसे-कैसे जो है असिस्ट कर सकते हैं उसके बारे में भी आपको बताऊंगा, जैसे कि आंसर राइटिंग और काउंसलिंग और गाइडेंस, ठीक। मेंटोरशिप वाला पूरा प्रोग्राम मैं एक प्लान करने की सोच रहा हूँ, तो वो भी रहेगा। लेकिन 100 दिन की स्ट्रेटजी मैं आपको वीडियो में ही दूंगा, तो वो जरूर देखिएगा, डोंट मिस इट, और उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा। तो 6 जून का आज, अ, करंट अफेयर हम लोग देखने वाले हैं। टेलीग्राम चैनल लगातार जो 12 जून को यूपीपीसीएस का पेपर हमारा, उस टेलीग्राम चैनल पे हमारा लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, उस पर लगातार मैं कई सारे, अ, पिक्चर्स और facts आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सिर्फ वहीं शेयर किए जा रहे हैं, जो कि एग्जाम में आने के बहुत बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, ठीक। बाकी कोई जानकारी चाहिए तो nine six five zero three four seven two seven two पे आप हमें मैसेज, टेलीग्राम या व्हाट्सएप कॉल कर सकते हैं, ठीक है। आज के जो 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट Topics हैं जो कि prelims और मेंस एग्जामिनेशन में आ सकते हैं, UPSC, UPPSC, BPSC या 10 स्टेट पीसीएस एग्जामिनेशन में, वो ये सारे हैं जिनको अब हम लोग देखेंगे विस्तार से। देखिए, single use plastic, world environment day था 5 जून को, वन, अ, ओनली वन अर्थ जो है थीम है 2022 का, ध्यान रखिएगा। ये थीम जो है 1972 में जब स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस हुआ था ऑन ह्यूमन एनवायरनमेंट, ठीक, उसके 50 साल हो रहे हैं 5 जून को, और तब भी जो है ओनली वन अर्थ ही, अ, थीम था, इस बार भी इसीलिए ओनली वन अर्थ थीम रखा गया है। तो अब तो कई सारे इनिशिएटिव हुए, तो ministry of housing and urban affairs, ठीक, जो शहरी मामले हैं उनका जो मंत्रालय है उसने क्लीन एंड ग्रीन कैंपेन चालू किया। क्लीन एंड ग्रीन कैंपेन है, इसमें जो भी अर्बन लोकल बॉडीज होंगी वो सबको वो सब जो है क्लीन एंड ग्रीन कैंपेन, मैंने बताया कैंपेन आता तो मतलब जागरूकता को बढ़ाना है, अवेयरनेस को बढ़ाना है, तो SINGLE USE PLASTIC को ख़त्म करने के लिए ये clean and green campaign ministry of housing and affair, urban affairs के द्वारा चलाया गया वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे 5 जून, अ, 2022 को। और इसमें जो है डिटेल एडवाइजरी भी दी गई है और ये कहा जा रहा है कि भैया SINGLE USE PLASTIC 30 जून तक बैन करो, ठीक। ये SINGLE USE PLASTICS के देखिए कुछ कुछ यहाँ पे सैंपल नमूने यहाँ पे दिए गए हैं, उनको ध्यान रखिएगा।
और इसमें यह है कि इन्होंने कहा है कि स्टेट्स और शहरी निकाय जो होते हैं, स्थानीय निकाय, उनके बीच में समझौता ज्ञापन होना चाहिए कि नियर बाई सीमेंट प्लांट या फिर इंडस्ट्रियल यूनिट है तो वो लोग इसको जो प्लास्टिक है उसका यूज़ करें, ठीक, ऑल्टरनेटिव वैकल्पिक ईंधन के तरीके से सीमेंट प्लांट में और रोड कंस्ट्रक्शन पर्पज़ के लिए, ठीक है। साथ ही साथ ये भी कहा गया कि भैया जन भागीदारिता को बढ़ाओ, तभी ये जो क्लीन एंड ग्रीन कैंपेन है ये सफल हो पाएगा। SINGLE USE PLASTIC को हम लोग जो है बैन कर पाएंगे 30 जून तक, ठीक। मोदी जी ने देखिए जब स्टॉ ये ग्लासगो में आपका कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज चल रही थी, 26वीं United Nation climate change conference on parties Glasgow में, तब इन्होंने आइडिया ऑफ लाइफ दिया था। लाइफ का मतलब क्या है? लाइफ स्टाइल यानी कि जीवन शैली फॉर एनवायरनमेंट, तो शॉर्ट फॉर्म लाइफ बन जाता है। वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे पे इन्होंने जो है इस ग्लोबल इनिशिएटिव को लॉन्च किया एक बार फिर से। और ये चाह रहे हैं कि लाइफ स्टाइल जीवन शैली में क्या है कि आजकल हम लोग मेटलिस्टिक हो गए हैं, हर चीज़ मटेरियल की तरफ भागते हैं और उपभोग जो हम लोग कर रहे हैं बहुत ही ज़्यादा ह्यूमन का जो नेचर है ये उपभोक्ता का, मतलब कंज्यूमरिज्म का, ये एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचा रहा है। तो जीवन शैली को बदलना चाहिए। LIFE global call for paper papers जो है इन्होंने लॉन्च किया, इसमें दुनिया भर से जो है यूनिवर्सिटी रिसर्च इंस्टीट्यूशन से कहा है भैया बताओ कुछ सोल्यूशंस बताओ, इंडिविजुअल जो है कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन सब लोग सोल्यूशंस बताओ जिससे कि हम इन्वायरमेंट कॉन्शियस लाइफस्टाइल को अपना सकें, ठीक। 26वें कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ में ग्लासगो में ये लॉन्च किया था मोदी जी ने। और यही है कि कंज्यूमरिज्म जो है वो माइंडलेस डिस्ट्रक्टिव नहीं होनी चाहिए, इन्वायरमेंटल ये माइंडफुल और डेलिबरेट यूटिलाइजेशन होना चाहिए, ठीक। तो कोई भी करंट अफेयर आप पढ़ो तो वो क्यों आ रहा है, क्लाइमेट चेंज एक बड़ा मुद्दा है उसकी वजह से, क्या मेजर्स और सोल्यूशंस हैं, कौन चला रहा है, किसके लिए चला रहा है, क्या इफेक्ट इम्पैक्ट है, और उसकी समीक्षा करते हुए फीडबैक लेते हुए आगे के सोल्यूशन ढूंढने चाहिए, ठीक। अगला टॉपिक है इनिशिएटिव बाय आपका GEM to promote sustainable public procurement, ठीक। तो जीईएम आपको पता है गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस है, तो जो सरकारी संस्थाएं, सरकारी जो बॉडीज होती हैं वो जो भी खरीदारी करती हैं वो इस पोर्टल से करती हैं। मैंने आप लोग कई बार बताया ये अमेजोन फ्लिपकार्ट है, गवर्नमेंट जो संस्थाएं हैं वो जो भी खरीदती हैं वो जीईएम से ही खरीदती हैं, ठीक। तो यहाँ पर लेकिन प्राइवेट वाले आ सकते हैं, लेकिन खरीदेंगी गवर्नमेंट की संस्थाएं ही, ठीक। तो ये चीज़ ध्यान रखना। तो गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस जो है ये क्या कर रहा है, ये एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है, तो इस पर ये अपने प्रोडक्ट्स लाता है, ठीक है। प्रोडक्ट जो है ये इन्वायरमेंट फ्रेंडली लाने की कोशिश कर रहा है यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के साथ में, ठीक। तो ये भी इन्वायरमेंट कॉन्शियस जो है एक तरीके से वो जागरूकता फैला रहा है और इन्वायरमेंट कॉन्शियसनेस को बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। तो जैसे कि इन्होंने green room air condition R A C launch किया था जून 2021 में, ठीक, काफ़ी अच्छा जो है ये एक पाथ ब्रेकिंग स्टेप था। साथ ही साथ जो है, अच्छा वैसे है तो स्वैच्छिक मतलब वॉलंटरी बेसिस पे, लेकिन ये लोग चाह रहे हैं कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है ग्रीन जो रूम एयर कंडीशन है इसको अपनाएं, ताकि जो एसडीजी गोल है 12.7 जिसमें कहा गया है कि हमें प्रमोट करना चाहिए पब्लिक प्रोक्योरमेंट प्रैक्टिसेस, जो है, जो स-, जो सार्वजनिक खरीदारी कर रहे हैं जो कि सस्टेनेबल हो और, अ, मतलब, अ, इन्वायरमेंट फ्रेंडली हो। ठीक, इसके साथ ही साथ, अ, गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस ने द ग्रीन गोल्ड कलेक्शन भी इंट्रोड्यूस किया था। इसमें जो बैम्बू, बैम्बू को ग्रीन गोल्ड बोलते हैं, हो सकता है क्वेश्चन पूछ ले, तो बैम्बू की एसेसरी और इन सबको जो है प्रोक्योर मतलब करे गवर्नमेंट की संस्थाएं, इसके लिए बढ़ावा दिया जा रहा है। साथ ही साथ जीईएम ने ग्रीन ट्रांजिशन सर्विस भी चालू करी है, ठीक, जीईएम पोर्टल पे, ताकि जो कार्बन न्यूट्रलिटी है, नेट जीरो कार्बन एमिशन है, इसकी तरफ जो है हम बढ़ सकें। भारत का कार्बन न्यूट्रलिटी, नेट न्यूट्रलिटी का जो लक्ष्य है वो 2070 तक का है, ठीक, 2070 तक। अगला टॉपिक है एनवायरनमेंट से ही संबंधित सेव सॉइल मूवमेंट, जो सदगुरु है, आप लोगों ने इनका नाम सुना होगा। तो ये जो मृदा है, जो मिट्टी है, ठीक, उसको सेव करना चाहते हैं और मतलब, मतलब इसकी तरफ जागरूकता फैलाना चाहते हैं, तो उन्होंने 100 दिन का मोटरसाइकिल यात्रा करी जो कि 27 देशों तक जाएगी और सब जगह ये जागरूकता फैलाएंगे कि भैया सॉइल को सेव करो। तो Modi ji world environment day पर जो है इन्होंने यहाँ पर इस प्रोग्राम को अटेंड किया और इसमें इंक्रीज करना चाहते हैं अवेयरनेस। सॉइल हेल्थ जो है बहुत ज़रूरी है और इसमें सॉइल, अ, कंजर्वेशन होना चाहिए, संरक्षण होना चाहिए, ठीक। और इन्होंने ये भी कहा कि इंडिविजुअल्स की बहुत ज़्यादा बड़ी पावर है, अगर इंडिविजुअल, हर इंडिविजुअल अपना एक्शन जो है, अ, थोड़ा क्लाइमेट प्रो क्लाइमेट कर दे तो बहुत बड़ा नीति चेंज भी आ सकता है, पॉलिसी चेंज भी आ सकता है, ठीक। प्राइम मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर जी ने भी जो कंसर्न और कमिटमेंट बताया है हेल्थ ऑफ सॉइल के लिए, सेव सॉइल जो ये मूवमेंट चल रहा है इसमें, ठीक। देखो जो सेल्फ, जो हेल्थ ऑफ सॉइल की बात करी है तो उसमें आप लोगों ने सुना है सॉइल हेल्थ कार्ड गवर्नमेंट ने इशू कर रहा है। पर-, परंपरागत जो है खेती की बात करते हैं, यानी कि ऑर्गेनिक फार्मिंग की, ठीक। साथ ही साथ जो फार्मिंग है वो एग्रो क्लाइमेटिक जोन के आधार पे होनी चाहिए, एग्रो इकोलॉजिकल जोन के आधार पे होना चाहिए, ठीक। तो ये सब जो है हेल्थ भी जो है सॉइल की उसको बेहतर कर सकेगा, ठीक। अगला टॉपिक है तुर्किया। देखिए टर्की ने अपना नाम चेंज करने, करने के लिए यूएनओ में कहा था और वहाँ पे अब उन्होंने एक्सेप्ट भी कर लिया है यूनाइटेड नेशन ने कि हाँ ठीक है नाम चेंज कर लो। क्या कारण है जो इन्होंने तर-, टर्की से तुर्की जो नाम कर लिया है, उसको कारणों को जान लेते हैं। पहली बात तो ये है टर्की एक, अ, एंग्लिसाइज्ड वर्जन है, ठीक है ना, एंग्लिसाइज्ड वर्जन है। डोमेस्टिकली अगर घरेलू रूप में देखें तो सब लोग तुर्की ही यूज़ करते हैं। इनको जो स्वतंत्रता मिली थी तब जो है, अ, 1923 से, तब से इसको टर्की बोलने लगे थे। टर्की अगर आप गूगल सर्च करोगे तो एक बहुत बड़ी बर्ड होती है और उसको मार मार के क्रिसमस में खाया जाता है नॉर्थ अमेरिका में, तो इसलिए जो है इनको नाराज़गी थी टर्की वालों को। साथ ही साथ जो कैम्ब्रिज डिक्शनरी है ठीक, उसमें जो है टर्की का मतलब बड़ा अजीब सा दे रखा है कि जो कोई ऐसा जो हमेशा हारता रहा हो या फिर कोई सिली या फिर स्टूपिड पर्सन हो, तो ये भी थोड़ा सा बेवकूफ़ या मूर्ख व्यक्ति ऐसा मतलब डिक्शनरी में आ रहा है और आपकी कंट्री का नाम ऐसा है तो ठीक नहीं लगेगा, बिल्कुल सही बात है। साथ ही साथ जो औपनिवेशिक लेगेसी है उसको ख़त्म करने के लिए और रीब्रांडिंग करने के लिए कि हम तुर्की हो गए, जैसे भारत में india नाम है, ठीक, तो हम इसको भारत करते हैं, तो भारत थोड़ा सा ज़्यादा घरेलू हमारा नाम है, हमारा जो हिस्ट्री रही है उसके अनुसार, तो ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। तो और भी कई कंट्रीज़ ने नाम चेंज किए हैं, जैसे हॉलैंड की जगह अब नीदरलैंड नाम कर लिया, मैसेडोनिया पहले नॉर्थ मैसेडोनिया था, ग्रीस के साथ में पॉलिटिकल डिस्प्यूट थे, अब उसने नाम अपना नॉर्थ मैसेडोनिया की जगह सिर्फ मैसेडोनिया कर दिया। पर्शिया जो पारस था उसका नाम अब जो है फारस जो था उसका नाम अब ईरान हो गया 1935 से, ठीक। सियाम अब थाईलैंड हो गया, रोदेश रोडेशिया जो है जिम्बाब्वे हो गया कॉलोनियल लेगेसी को ख़त्म करने के लिए। तो कई सारे लोग नाम चेंज कर चुके हैं, भारत में भी कई सारे नाम चेंज हो रहे हैं, india हो सकता है आगे देखते हैं। तो लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन में तो लिखा हुआ है india that is Bharat, ठीक, दोनों ही नाम लिखे गए हैं आर्टिकल नंबर वन में, ठीक। अगला टॉपिक है गेट एनालिसिस, चाल विश्लेषण, किस तरीके से व्यक्ति चलता है, ठीक। इससे कई सारी चीज़ें होती हैं, स्पोर्ट्स में जो है सही से चले तो रनिंग अच्छी हो सकती है, या फिर उसकी कोई जो है उसको डिजीज़ है या फिर कोई मेडिकल केयर की ज़रूरत है, सही से नहीं चल पा रहा तो उसके लिए गेट एनालिसिस की जाती है। अभी एनालिसिस, गेट एनालिसिस का जो है यूज़ किया गया एज ए एविडेंस, ठीक है ना, as a as an evidence use किया गया, सबूत की तरह यूज़ किया गया मुंबई की स्पेशल कोर्ट ने, ठीक, एक चौवालीस साल के व्यक्ति को एक व्यक्ति, महिला का रेप और मर्डर करने के लिए, ठीक है। गेट एनालिसिस का यूज़ अब फॉरेंसिक में किया गया। अब देखो क्या है कि सीसीटीवी का यूज़ बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, ठीक, तो उसमें देखा गया तो किस तरीके से व्यक्ति ये चल रहा था, ठीक, फिर इनको जो है चलते हुए इनकी गेट एनालिसिस करी गई, वो दोनों मैच कर गई, तो फिर एक सबूत की तरह इसको उपयोग किया गया गेट एनालिसिस को कि हाँ भाई साहब यही वो व्यक्ति हैं जिन्होंने इसका रेप महिला का और जो है मर्डर किया था, ठीक। तो ये गेट एनालिसिस चाल किस तरीके चलते उसको दिखलाता है। वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे मैंने आप लोगों को वैसे तो पहले बता दिया है, 5 जून 2022 को है। ओनली वन अर्थ इस बार का थीम था और जागरूकता फैलाने के लिए है। 5 जून को हर साल होता है, 1973 से हम लोग मना रहे हैं, 50वां साल है इस बार, ठीक, इंपॉर्टेंट है। 1972 में United Nation at the Stockholm conference on human environment हुआ था 5 से 16 जून 1972 में, तो उसी के टाइम से ये वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे हम लोग मनाते हैं। इस बार ओनली वन अर्थ जो है थीम रहा, स्वीडन ने इसको जो है होस्ट किया था, ये ध्यान रखना। और स्टॉकहोम स्वीडन की ही जो है कैपिटल भी है, तो उसी ने इसको होस्ट किया था। थीम ओनली वन अर्थ था। इंपॉर्टेंट है, एनवायरनमेंट से रिलेटेड जो डेज होते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, स्टेट पीसी एग्जामिनेशन में पूछे भी जाते हैं। ठीक, सारस क्रेन, ठीक, यूपी की बताइए स्टेट बर्ड क्या है, ठीक है, कोई जरूरी नहीं कि सारस क्रेन हो, एक बार देख के कंफर्म करके फिर कमेंट करके बताइएगा। गुजरात के कुछ विलेजर्स ने क्या किया कि सारस क्रेन के जो अंडे उंडे काफ़ी दिक्कत में आ रहे थे, क्योंकि क्या है कि जो आर्द्र भूमियाँ हैं, वेटलैंड्स हैं, वो ख़त्म होती आ रही हैं, जो इनका एक तरीके से हैबिटेट होता है जहाँ ये रहती हैं सारस, ठीक, तो इसलिए उन्होंने वहाँ पर एक आर्टिफिशियल वेटलैंड बना दिया, कृत्रिम आर्द्र भूमि बना दिया, ताकि सारस के क्रेन के जो अंडे हैं वो बचे रहें। सारस क्रेन को एंटीगोन भी बोलते हैं और ये लार्ज नॉन माइग्रेटरी क्रेन होता है और साउथ एशिया में पाया जाता है, ठीक है, और ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। और ये टॉलेस्ट, सबसे लंबी उड़ने वाली पक्षी है, ये ध्यान रखना, एक सौ बावन से एक सौ छप्पन सेंटीमीटर टॉल होती है। विंग स्पैन अगर देखें तो दो मीटर से भी ज़्यादा हो जाता है। ग्रे कलर का ओवरऑल है और हेड जो है यहाँ पर रेड होता है, हेड और अपर नेक, ठीक। वेटलैंड इनका जो है थ्रेट क्या है, हैबिटेट लॉस हो रहा है, जैसे कि जो इनका वेटलैंड्स है और ज़्यादातर जो ज़मीन है वो एग्रीकल्चर के लिए कन्वर्ट हो रही है, तो ये एक इनका थ्रेट है। india के वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंतर्गत इसको लिस्ट किया गया शेड्यूल फोर में, शेड्यूल फोर में किया गया। शेड्यूल फाइव होता है वर्मिन घोषित किए जाते हैं, शेड्यूल सिक्स होता है आपका जिसमें प्लांट से संबंधित होता है, ठीक। तो ये कुछ याद रखिएगा। और सबसे ज़्यादा जो प्रोटेक्शन है वो शेड्यूल वन और शेड्यूल टू के पार्ट टू में वाले जो, जो भी मतलब उसमें फ्लो फौना है, सॉरी फौना, वो मतलब एनिमल्स, उनको जो है रखा जाता है शेड्यूल वन और शेड्यूल टू के पार्ट टू में, ध्यान रखना। आई यू सी एन की रेड लिस्ट में वनरेबल जो है सारस क्रेन को वनरेबल कैटेगरी में रखा गया है, वनरेबल है, ठीक। अगला टॉपिक है food testing laboratory at Raxaul. Raxaul जो है आपको पता है बिहार में है, नेपाल बॉर्डर पे है। कई सारी चीज़ें नमूने जो है जो इम्पोर्ट किए जाते हैं तो वो जो है उसकी टेस्टिंग करी जाती है, तब जो है वो भारत में या नेपाल में जा सकते हैं। तो टेस्टिंग करने के लिए अभी हाल फिलहाल क्या है कि कोलकाता भेजा जाता है, ज़्यादा टाइम लगता है, तो अभी यहाँ पे रक्सौल पे फूड टेस्टिंग लैब ही जो है बना दी गई ताकि कम समय लगे और इम्पोर्ट जो है अच्छे से हो सके फूड सैंपल्स का कम समय में भारत और नेपाल के बीच में, ठीक। तो ये यहाँ पर इम्पोर्टेंट हो सकता है। अगला टॉपिक है national strategy for sustainable tourism and responsible traveller campaign. तो देखिए इसको समझने से पहले समझ लेते हैं कि सस्टेनेबल टूरिज्म क्या होता है। मतलब ऐसा टूरिज्म हो कि बार बार, मान लीजिए कोई एक ऐसी जगह है, खूबसूरत जगह है, वहाँ पे गए जो है, जो टूरिस्ट जाते हैं वहाँ पे खूब गंदगी मचाते हैं, वहाँ पे जो है जो इंफ्रास्ट्रक्चर बन रहा है बहुत ही ज़्यादा कंक्रीटाइजेशन हो रहा है, जैसे कि उत्तराखंड में देखा था 2013 में काफ़ी फ्लैश फ्लड्स आ गए थे। तो ये सस्टेनेबल टूरिज्म नहीं है।
कहीं पे भी कुछ भी बना रहे हैं, बिल्कुल एनवायरनमेंट फ्रेंडली नहीं है, तो वो सस्टेनेबल टूरिज्म नहीं कहलाता है। तो सस्टेनेबल टूरिज्म रहेगा तभी तो टूरिज्म से रेवेन्यू बनेगा और एनवायरनमेंट भी जो है स्वच्छ रहेगा, ठीक। तो इसके लिए क्या है, ministry of tourism, UNEP, United Nation Environment Programme, responsible tourism society of India, इन लोगों ने एक नेशनल समिट अभी ऑर्गेनाइज किया था on developing sustainable and responsible tourist destination in New Delhi. New Delhi में था ये समिट। तो वहाँ पे ये स्ट्रेटजी लाई गई sustainable tourism and responsible traveller campaign नाम से, ठीक है। और इसमें देखिए यही है कि भैया प्रमोट करो पर्यावरण जो है, सतत पर्यावरण बना रहे, जैव विविधता को जो है संरक्षित करो, संवर्धन करो इकोनॉमिक सस्टेनेबिलिटी का, लोकल्स को जो है वहाँ पे ज़्यादा वो करो, सामाजिक और सांस्कृतिक जो है सस्टेनेबिलिटी लाओ, ठीक है। तो ये कैपेसिटी बिल्डिंग, गवर्नेंस, ये सारी चीज़ें यहाँ पे करने की बात करी गई है स्ट्रेटजी के अंतर्गत, ठीक। तो 6 जून जो है आज हम लोग ने करंट अफेयर में काफ़ी इंपॉर्टेंट Topics देखे। मैंने आप लोग पहले ऐसे बताया कि यूपी पी, UPSC, ठीक, UPSC का मेंस के लिए हम एक स्ट्रेटजी आपको 100 दिन की देंगे। बहुत ही बेहतरीन मैंने स्ट्रेटजी बनाई है, ठीक। इसका वीडियो आपको मतलब आज ही मिल जाएगा। कैसे हम मेंस में क्या-क्या आपकी जो है असिस्ट कर सकते हैं मेंस आंसर राइटिंग में, और कैसे काउंसलिंग, गाइडेंस और कंटिन्यूअस हैंड होल्डिंग एक्सरसाइज और मेंटरशिप कैसे कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा जरूरी है क्योंकि इस ये टाइम जो है इसमें एक आपके साथ में हमेशा लगातार होना चाहिए व्यक्ति जो आपको गाइड कर कर सके। तो वैसा हम लोग कुछ प्रोग्राम लाने की कोशिश करेंगे, तो उसके लिए मैं आज अनाउंस करूंगा। साथ ही साथ 12 जून के लिए जो है जो एग्ज़ाम है हमारा यूपी पीसीएस का, तो लगातार मैं पेड ग्रुप में और जो है ये फ्री वाला चैनल जो टेलीग्राम का है वहाँ पे कई सारे इंपॉर्टेंट facts कॉन्सेप्ट्स जो है शेयर कर रहा हूँ, तो उसके लिए ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक। और 2023 के लिए UPSC और यूपी पीसीएस के लिए जो हमारे पेड ग्रुप चालू होने वाले हैं जल्द, बहुत जल्द, तो उसकी डेट क्या है, क्या क्या चीज़ें उसमें होने वाली, वो सारी चीज़ें भी अनाउंस करूँगा, तो उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। और साथ ही साथ आप लोग कोई भी डाउट होता है, कोई भी आप इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो आप हमसे जो है Contact कर सकते हैं nine six five zero three four seven two seven two seven two पर कॉल करके, टेलीग्राम पे मैसेज करके, व्हाट्सएप पे मैसेज करके, anyways how however you like, ठीक। तो चलिए कल फिर से मुलाकात होगी सुबह छः बजे, तब तक के लिए आप लोग लोगों से लेते हैं अलविदा। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है, वंदे वंदे मातरम। हाँ, लेकिन ये वाला वीडियो आज ही आएगा, ठीक, दोपहर में या फिर शाम को। जय हिंद।